सो गाइस, अगर आप लोग Realme C33 use कर रहे और यह डिवाइस में अगर आप लोगों को Fingerprint Lock का सेटअप करना हो तो कैसे करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करेंगे, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करें, फिंगरप्रिंट पे क्लिक करें, अपना लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाल दीजिएगा। Then यहाँ पे बोला जाएगा place your finger on the sensor. हमें अपना फिंगरप्रिंट हर एक एंगल से यहाँ पे प्लेस कर देना है। तो यहाँ पे Fingerprint Lock ऐड हो चुका है। डन पे क्लिक करेंगे, इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा। स्क्रीन अनलॉक को ऑन कर दीजिएगा तो आप लोग के लॉक की स्क्रीन में फिंगरप्रिंट काम करना स्टार्ट कर देगा। और इसके अलावा आप लोग ऐड अ फिंगरप्रिंट पे क्लिक करके और भी फिंगरप्रिंट को ऐड कर सकते हैं। Then app lock में यूज़ करना हो, प्राइवेट सेफ में यूज़ करना हो, वो आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। सो I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.